चलिए सौ चालीस में देखिए तीस का टारगेट रहेगा, आपको किसी भी हाल में चालीस में से तीस क्वेश्चन करके दिखाने हैं, क्योंकि सभी प्रश्न दोस्तों अति संभावित और इंपॉर्टेंट है। तो पूरे प्रश्न को ध्यान से देखिएगा और ट्राई कीजिएगा पूरा प्रश्न सही करने का। पहला क्वेश्चन दोस्तों, इंडियन स्ट्रगल पुस्तक दोस्तों इसकी रचना किसके द्वारा की गई है? बहुत बार ये प्रश्न आया हुआ है परीक्षा में। दोस्तों सुभाष चंद्र बोस के द्वारा ये रचना देखिए की गई है, जो कि इंडियन स्ट्रगल। और दोस्तों क्वेश्चन आता है कि पराक्रम दिवस हम लोग कब मनाते हैं? दोस्तों ये हम लोग मनाते हैं प्रत्येक तेईस जनवरी को, जो कि सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस पे ही मनाते हैं, ठीक है। इन सभी ऑप्शनों में से दोस्तों आपको बताना है कि जो सबसे पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो किसे दिया गया था भारत में। दूसरा क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता के बारे में बताया गया है दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, ये आर्टिकल कौन सा है? तो आर्टिकल नंबर सोलह में इसके बारे में बताया गया है। A is the right answer. और इन्हीं सभी ऑप्शनों में से देखिए अगर आपसे सत्रह की बात की जाए दोस्तों, छुआछूत अनटचेबिलिटी के बारे में दोस्तों इसमें बताया गया है। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा है? दोस्तों यहाँ पे आर्टिकल की अगर बात की जाएगी दोस्तों, जो हमारे रेमेडीज हैं option number B article number बत्तीस में उसे, लेकिन अगर कभी भी अनुच्छेद की बात न की जाए और उसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात न की जाए तो आप प्रस्तावना को आंसर कीजिएगा, क्योंकि प्रस्तावना को देखिए संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया है। लेकिन अगर अनुच्छेद और, और इसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का नाम जुड़ा रहेगा तो हमेशा आंसर आप आर्टिकल नंबर बत्तीस को ही कीजिएगा। चौथा क्वेश्चन देखिए, भारत संविधान के अभिभावक के रूप में दोस्तों हम लोग किसे जानते हैं? तो भारतीय संविधान का एक तरीके से जो गार्जियन है वो कौन है दोस्तों? जी हाँ, ये है दोस्तों भारत का सर्वोच्च न्यायालय। C is the right answer. और भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इस समय पचासवें नंबर के हैं, उनका नाम दोस्तों क्या है? तो उनका नाम दोस्तों हो जाएगा डी वाई चंद्रचूड़। याद रखेंगे डी वाई चंद्रचूड़ भारत के पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। पांचवा क्वेश्चन देखिए दोस्तों, गोरुमारा राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? गोरुमारा दोस्तों, गोरुमारा जो है दोस्तों ये पश्चिम बंगाल हो जाएगा option, option number D is the right answer. आपको पता है दोस्तों कि वेस्ट बंगाल जो दोस्तों इसके जो तत्कालिक सीएम है लगातार तीन बार से बन रही है ममता बनर्जी। और क्वेश्चन आता है दोस्तों कि सुंदरवन, सुंदरवन दोस्तों कहाँ पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, तो ये है आपका पश्चिम बंगाल, इसका सही आंसर हो जाएगा। छठवां क्वेश्चन देखिए, <clears throat> सलीम अली राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? दोस्तों सलीम अली राष्ट्रीय पार्क आपका हो जाएगा option number B Jammu Kashmir में स्थित है, ठीक है, जे एंड के। और यहाँ के दोस्तों तत्कालिक जो एलजी हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दोस्तों, वो कौन है दोस्तों? ये है मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा दोस्तों यहाँ के एलजी हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे भी दोस्तों एक नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है दोस्तों दचीग्राम, काफी बार ये भी देखिए पूछा गया है। सातवां क्वेश्चन देखिए, पेरियार नदी किस राज्य में बहती है? पेरियर या फिर पेरियार नदी किस राज्य में बहती है दोस्तों? तो ये देखिए केरल नदी में ही, केरल में ही बहती है। A is the right answer. और दोस्तों आपको पता है केरल को क्या बोलते हैं? मसालों का बगीचा। यहाँ पे सबसे ज्यादा काजू का उत्पादन होता है, सबसे ज्यादा दोस्तों यहाँ पे काली मिर्च का उत्पादन होता है, सबसे ज्यादा देखिए इलायची का उत्पादन होता है, सबसे ज्यादा रबर का उत्पादन होता है, सबसे ज्यादा नारियल का उत्पादन, इन सभी के देखिए उत्पादन में पहले नंबर पे, और इसे जैसे मसालों का बगीचा कहते हैं। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का जो कि अपना जल किस नदी से प्राप्त करता है दोस्तों? तो ये जो जल है दोस्तों कहाँ से प्राप्त करता है दोस्तों? ये रामगंगा नदी से प्राप्त करता है। B is the right answer. किस नदी से? रामगंगा। पहला वित्त आयोग गठन दोस्तों किस वर्ष किया गया था? सबसे पहला जो वित्त आयोग है दोस्तों इसको गठित किया गया था सन उन्नीस सौ इक्यावन में। बीस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पोलो सर्वप्रथम दोस्तों कहाँ खेला गया? तो दोस्तों <clears throat> ये जो खेल है ये फारस, ईरान देखिए सबसे पहले खोला गया। A is the correct answer. दोस्तों आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे कुछ ई बुक्स हैं जो मेरे द्वारा बनाए गए हैं हमारी टीम के द्वारा। जैसे जीके को आपको पूरा कवर करना है तो टॉपिक वाइज आपको मिल जाएगा, सत्तर टॉपिक है आपका पूरा इसी में खत्म हो जाएगा, इसीलिए मैंने इसका नाम ऑल इन वन रखा है। आप इसे ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, पूरा लेकर रिवीजन करते रहिए। और देखिए पाँच सौ क्वेश्चन आपको जीके के मिल जाएंगे विद सुपर गेस क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए सारा सोल्यूशन के साथ दिया। अगर आप ये पाँचों सौ कर ले रहे हो आपका मैथ लगभग सारा खत्म हो जाएगा। और स्टैटिक जीके के देखिए पच्चीस सौ क्वेश्चन, लगभग ढाई हजार के आसपास क्वेश्चन है, सभी कंप्लीट डिटेल के साथ। ये तीनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप लेके फटाफट रिवीजन स्टार्ट कीजिए और कवर करते रहिए। पोलैंड के दोस्तों मुद्रा का नाम दोस्तों क्या है? जी हाँ दोस्तों, करेंसी से क्वेश्चन आता है। देखिए पोलैंड की जो मुद्रा है उसे हम लोग बोलते हैं ज्योल्टी, याद रखेंगे, जो कि ग्लोटी बोलते हैं। B is the correct answer. <clears throat> बारहवां क्वेश्चन, गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के पहले बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? जी हाँ दोस्तों, इन्होंने नामित किया था महाकश्यप को। A is the right answer. किसे नामित किया था? तो महाकश्यप को। तेरहवां क्वेश्चन देखिए, फारेनहाइट पैमाने पर पानी का क्वथनांक दोस्तों कितना होता है? तो फारेनहाइट पैमाना जो होता है इस पे पानी का क्वथनांक बी देखिए दो सौ बारह फारेनहाइट होता है, तो इस क्वेश्चन में बी करेक्ट हो जाएगा। चौदहवां क्वेश्चन देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का प्रतिषेध के बारे में बताया गया है? तो जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आर्टिकल नंबर पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह में दोस्तों ये बताया गया है। ठीक है, क्वेश्चन पंद्रहवां देखिए यहाँ पे, देश के सरकारी क्षेत्र का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक दोस्तों कौन सा है? सरकारी क्षेत्र का यहाँ पे बात किया जाएगा तो याद रखेंगे वाणिज्यिक बैंक, तो यहाँ पे देखिए हो जाएगा एसबीआई ना, ये हो जाएगा आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और बैंकों का बैंक होता है दोस्तों reserve bank of India, RBI. और दोस्तों इसके जो पच्चीसवें गवर्नर हैं उनका नाम आपसे एग्जामिनेशन में पूछेगा जरूर, तो इनका नाम हो जाएगा शक्तिकांत दास। ठीक है, आरबीआई का याद रखिएगा। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान का अर्थ दोस्तों क्या है? जैन धर्म में दोस्तों पूर्ण ज्ञान का अर्थ है कैवल्य। डी is the right. क्या बोलते हैं इसको? देखिए पूर्ण ज्ञान जिसे प्राप्त होता है वो बोला जाता है कैवल्य। सत्रहवां क्वेश्चन देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में अपराधों के लिए दोषियों के संबंध में संरक्षण के बारे में बताया गया दोस्तों? तो यहाँ पे किस अनुच्छेद में देखिए ये कहा जा रहा है, तो आर्टिकल नंबर बीस हो जाएगा इस क्वेश्चन में। देखिए आपका A is the right answer. ठीक है, अठारह क्वेश्चन देखिए, जापान का मैनचेस्टर हम लोग किसे कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जापान का दोस्तों मैनचेस्टर हम लोग कहते हैं देखिए ओसाका को कहते हैं। ए is the right, किसे कहते हैं? ओसाका को कहते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे जो कि हिरोशिमा और नागासाकी, इस पे देखिए बम गिराए गए थे क्रमशः कब? नौ अगस्त और सात अगस्त के दिन। ठीक है, एक का नाम देखिए क्या था, लिटिल बॉय, एक का नाम था फैट मैन, दोनों याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। उन्नीसवां क्वेश्चन दोस्तों देख लीजिए, जम्मू कश्मीर में चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? जी हाँ, इसका नाम चेंज किया गया है, तो इसका नाम दोस्तों क्या किया गया है? इसका नाम चेंज करके किया गया है श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल के नाम पे। क्या किया गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल।
बीसवां देखिए, सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाला देश दोस्तों कौन सा है? सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाला देश दोस्तों आपका सी हो जाएगा इंडोनेशिया, जहाँ पे सबसे अधिक दोस्तों मुस्लिम आबादी है इंडोनेशिया में। इक्कीसवां क्वेश्चन देखिए, नियोरा वैली नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? नियोरा वैली नेशनल पार्क ये दोस्तों कौन से भारतीय स्टेट में दोस्तों स्थित है? तो देखिए ये पश्चिम बंगाल में ही स्थित है। इस क्वेश्चन में हो जाएगा आपका बी। अगर इन सभी ऑप्शन में से कंचनजंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है दोस्तों? तो देखिए यहाँ पे सिक्किम में है और कंचनजंगा जो पर्वत है आपका वो भी यहीं पे है, जिसकी ऊंचाई है पचासी छियासी मीटर, वो भी देखिए सिक्किम में ही है। बाईसवां क्वेश्चन देखिए, मंगोलिया देश की मुद्रा का नाम दोस्तों क्या है? जी हाँ, तो मंगोलिया देश की जो मुद्रा है वो है तुगरिक। बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन में, तुगरिक हो जाएगा इसका आंसर। तेईसवां क्वेश्चन देखिए, दक्षिण अमेरिका के घास के मैदान को दोस्तों क्या कहा जाता है? दक्षिण अमेरिका के घास के मैदान देखिए हम लोग बोलते हैं pampas. B is the correct answer ना, पंपास बोलते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाएगा अमेरिका के घास के मैदान को क्या बोलते हैं, तो इन सभी ऑप्शन में से बताइए क्या लगता है क्या होगा आंसर। घास के मैदान आपसे पूछता है पूछता है। चौबीसवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वह कौन सा महाद्वीप है जहाँ से कर्क एवं मकर रेखा निकलती है? वो कौन सा कॉन्टिनेंट है आपसे पूछा जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, सही आंसर की बात करें तो अफ्रीका दोनों यहाँ से देखिए जो कि कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों निकलते हैं। भारत में देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। इसका जो शॉर्ट फॉर्म है आपको पता होगा, मित्र पर गमछा झारना। जी हाँ, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? जी हाँ, तो सबसे ज्यादा शनि ग्रह का देखिए टाइटन जो है सबसे बड़ा उपग्रह माना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। और सबसे ज्यादा उपग्रहों की संख्या अगर आपसे बात की जाएगी तो शनि के पास ही है, ठीक है। छब्बीसवां क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? अगर हम पूरी दुनिया की बात करेंगे तब तो सबसे बड़ा दोस्तों नगर हो जाएगा आपका टोक्यो। अगर हम जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो A is the right answer, Japan का हो जाएगा कैपिटल टोक्यो। सत्ताईसवां क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस दोस्तों किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस हम लोग 26 नवंबर को मनाते हैं। C is the right answer, ठीक है, 26 नवंबर को। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में विधि के समक्ष समानता के अधिकार के बारे में बताया गया है? तो संविधान के किस अनुच्छेद में दोस्तों? तो जी हाँ, तो अनुच्छेद 14 में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसी में देखिए विधि के समक्ष समानता के अधिकार को बताया गया है। उनतीसवां क्वेश्चन देखिए, डबल फॉल्ट का संबंध दोस्तों किस खेल से है? जी हाँ, अक्सर जो वॉइस उपयोग किए जाते हैं, बोली जो है उनकी जो यूज होती है दोस्तों, तो टेनिस में देखिए डबल फॉल्ट का इस्तेमाल किया जाता है। D is the right answer. Universal brotherhood दिवस दोस्तों हम लोग कब मनाते हैं? यूनिवर्सल ब्रदरहुड दिवस हम लोग कब मनाते हैं दोस्तों? ये हम लोग सितंबर के महीने में 11 सितंबर को मनाते हैं। C is the correct answer. इक्कीसवां क्वेश्चन देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में उपाधियों के अंत के बारे में बताया गया है? कौन सा आर्टिकल है? जी हाँ दोस्तों, ये आर्टिकल हो जाएगा आर्टिकल नंबर 18, इसमें उपाधियों के अंत के बारे में बताया गया है। बत्तीसवां क्वेश्चन देखिए, सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? <clears throat> तो सबसे बड़ा द्वीप दोस्तों कौन सा हो जाएगा? ग्रीनलैंड हो जाएगा। D is the right answer, जो कि सबसे बड़ा द्वीप माना जाता है। अच्छा, तैंतीसवां क्वेश्चन देखिए, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष दोस्तों कौन थे? तो राज्य पुनर्गठन आयोग के जो अध्यक्ष थे दोस्तों वो थे फजल अली। ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, वो कौन थे? फजल अली थे। चौंतीसवां क्वेश्चन, नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? अगर आपसे पूछा जाएगा नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है, दोस्तों ये सिक्किम में ही स्थित है ना। नाथुला एंड जेलेपला दोनों याद रखिएगा, वो कहाँ स्थित है? सिक्किम में स्थित है। श्वेत कोयला दोस्तों हम लोग किसे कहते हैं? श्वेत कोयला दोस्तों, श्वेत कोयला हम लोग बोलते हैं जल विद्युत को। यहाँ पे याद रखेंगे C is the right answer. बहुत लोग इसको <clears throat> अलग अलग तरीके से आंसर करते हैं, लेकिन जल विद्युत को बोलते हैं। छत्तीसवां क्वेश्चन देखिए, भारत भ्रमण पर चीनी यात्री फाह्यान किसके काल में आया था भारत में? भारत के भ्रमण पर दोस्तों जो चीनी यात्री फाह्यान था वो गुप्त काल में आया था। B is the right answer, ठीक है, गुप्त शासन के काल में आया था। सैंतीसवां क्वेश्चन देखिए, दिल्ली हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश दोस्तों कौन बनी है? तो दिल्ली हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश देखिए बनी है गोरला रोहिणी। सी हो जाएगा इस क्वेश्चन में सही आंसर, गोरला रोहिणी को बनाया गया है। अड़तीसवां क्वेश्चन देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के प्रारंभ के समय नागरिकता के बारे में दोस्तों बताया गया है? नागरिकता के बारे में, जी हाँ दोस्तों, ये आर्टिकल नंबर पांच में बताया गया है। सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी इज राइट. उनतालीसवां क्वेश्चन देखिए, कथा सरित सागर पुस्तक के रचयिता दोस्तों कौन है? कथा सरित सागर, इसके रचयिता दोस्तों कौन है? दोस्तों ये हो जाएंगे Somdev. D is the right answer, Somdev उसका सही आंसर हो जाएगा। चालीसवां क्वेश्चन देखिए, मुगु-, अ, मुरुगप्पा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? मुरुगप्पा गोल्ड कप, जी हाँ दोस्तों, इसका संबंध किस खेल से है? दोस्तों इसका संबंध हॉकी से हो जाएगा। C is the right answer. दोस्तों ये आपको सेशन कैसा लगा कमेंट करके बताइए। पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर करते रहिए दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लेंगे, ये क्लास आपको लगातार मिलती रहेगी।